दोस्तों, Pune शहर को कौन नहीं जानता। अगर आप भारत की संस्कृति, परंपरा, प्रौद्योगिकी, इतिहास को एक साथ देखना चाहते हैं तो Pune आइए। महाराष्ट्र राज्य का सबसे बड़ा शहर Pune हर सुख सुविधा से भरा हुआ है। इस शहर को सदाचार का शहर भी कहते हैं। वर्तमान में Pune एक I T hub के रूप में उभर कर सामने आ रहा है। दोस्तों, अगर Pune आए तो एक बात का ख्याल रखें, तंग समय के साथ Pune ना आए, क्योंकि कम समय में Pune को अधूरा घूमना बेकार है। तो दोस्तों, शुरू करते हैं Pune में घूमने की दस सबसे बेहतरीन जगहों के बारे में। सबसे पहले नंबर दस से। नंबर दस, नेशनल वॉर म्यूजियम। Pune के सबसे लोकप्रिय स्थानों में से एक है नेशनल वॉर म्यूजियम। इस संग्रहालय के निर्माण में यहाँ के स्थानीय लोगों ने काफ़ी योगदान किया। उन्नीस सौ सत्तानवे में बना यह संग्रहालय नागरिकों के फोरम के परिश्रम का नतीजा है। यहाँ भारतीय सेना और सैनिकों के बारे में जानने के लिए बहुत कुछ है। यहाँ खड़ा मिग विमान कारगिल की लड़ाई में इस्तेमाल किया गया था। अगर आपको देश के सैनिकों पर गर्व है तो Pune का ये म्यूजियम जरूर देखें। नंबर नौ, महात्मा फुले म्यूजियम। Pune के इस महत्वपूर्ण संग्रहालय में ढेरों तस्वीरें, मशीनें और साइंस मॉडल हैं, जो कि उद्योग, कृषि, घरेलू उद्योग आदि के विकास की दास्तां बयां करते हैं। यहाँ मुगल और मराठा साम्राज्यों के हथियार रखे हुए हैं और साथ ही यहाँ के नज़दीक मौजूद किले के मानचित्र भी हैं। ये संग्रहालय Pune के शिवाजी नगर में स्थित है। नंबर आठ, राजीव गांधी चिड़ियाघर। Pune के नगर निगम द्वारा संचालित राजीव गांधी चिड़ियाघर एक सौ तीस एकड़ के विशाल क्षेत्र में फैला हुआ है। इस चिड़ियाघर को मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है, जो है पशु अनाथालय, कटराज स्थापघर और प्राणी उद्यान। साथ ही ये चिड़ियाघर कटराज झील की संरक्षा करता है। कटराज स्थापघर में हर साल नाग पंचमी पर कार्यक्रमों का आयोजन होता है, जिसमें सांपों के बारे में जनता को जागरूक कराया जाता है। लोगों द्वारा सांपों पर किए गए दुर्व्यवहार को रोका जा सके। नंबर सात, शिंदे छतरी। शिंदे छतरी अठारहवीं सदी के कुशल मराठा सैनिक महदजी शिंदे को समर्पित एक स्मारक है। पहले यहाँ एक शिव मंदिर हुआ करता था और बाद में यहाँ माधवराव सिंधिया ने स्मारक का निर्माण करवाया। इस भवन की कारीगरी इसलिए खास है क्योंकि इसका निर्माण राजस्थानी और अंग्रेजी वास्तुकला का अनोखा संगम है। साथ ही यहाँ शिव मंदिर के पूर्व संतों की एक प्रतिमा है जो देखने योग्य है।
नंबर छः, राजा दिनकर केलकर म्यूजियम। ये संग्रहालय डॉक्टर दिनकर केलकर के द्वारा जुटाए गए दिलचस्प संग्रह को पेश करता है, जिनमें से कई चीज़ें चौदहवीं सदी से पुरानी हैं। इस तीन मंजिला संग्रहालय में सोना, चांदी, हाथी दांत की कई कलाकृतियां तो हैं ही, साथ ही संगीत के उपकरण, युद्ध के शस्त्र, चित्र आदि भी प्रदर्शित किए गए हैं। ये म्यूजियम बाजीराव रोड पर स्थित है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें। ये प्रक्रिया है एकदम निःशुल्क, जिससे आपको हमारे वीडियो मिल सकेंगे सबसे पहले। नंबर पाँच, Pune Okamaya friendship garden. Pune Okamaya friendship garden या जिसे पू ला देश पांडे उद्यान भी कहा जाता है, Pune में मौजूद काफ़ी बड़ा उद्यान है। दस एकड़ में फैले इस पार्क की प्रेरणा जापान के ओकायामा में स्थित कुराकू एम गार्डन से ली गई है। इस पार्क का मुख्य आकर्षण पार्क के बीच में अलौकिक रूप से बहता हुआ पानी है। हरे भरे इस उद्यान में आकर आप काफ़ी हल्का महसूस करेंगे। नंबर चार, Aga Khan palace. Pune में स्थित आगा खान पैलेस एक विशाल हवेली है, जिसका निर्माण सुल्तान मोहम्मद आगा खान तृतीय ने अकाल पीड़ितों को मदद पहुंचाने के लिए कराया था। भारत की आज़ादी के दौरान काफ़ी महत्व रखने वाली इस हवेली में महात्मा गांधी, कस्तूरबा गांधी, सरोजनी नायडू जैसे वरिष्ठ नेताओं को बंधक बनाया गया था। नंबर तीन, सिंहगढ़ किला। सिंहगढ़ किला Pune के खड़गवासला क्षेत्र में स्थापित है। ये किला तेरह सौ मीटर की ऊंचाई पर सह्याद्री की पहाड़ियों पर बना हुआ है। एक अनुमान के मुताबिक इस किले का निर्माण लगभग दो हज़ार साल पहले हुआ था। अगर आपके पास समय की बंदिश ना हो तो आप सिंहगढ़ किले से कुछ दूरी पर स्थित खड़गवासला बाग देखने जरूर जाएं। ये साइकिलिंग का शौक रखने वालों के लिए काफ़ी खास है। नंबर दो, Pune के मंदिर। Pune में अनेकों प्रसिद्ध मंदिर हैं जिनको देखने रोज सैकड़ों श्रद्धालु आते हैं। सबसे नामी गिरामी मंदिर है दद्दू शेख हलवाई गणपति मंदिर, इस्कॉन एन वी सी सी मंदिर, चतुरसिंगी मंदिर, पटालेश्वर गुफा मंदिर और पार्वती मंदिर। दद्दू शेख हलवाई मंदिर में हर साल दस दिन तक गणेश उत्सव धूमधाम से मनाया जाता है। नंबर एक, शनिवार वाड़ा। और Pune के सबसे लोकप्रिय जगहों में से एक है शनिवार वाड़ा, जिसका निर्माण पेशवा बाजीराव प्रथम ने करवाया था। ये विशाल महल अपनी भव्यता को अपने बगीचों और फव्वारों से बखूबी बयां करता है।
ये किला प्यार की एक अधूरी दास्तां बयां करता है। हालांकि कुछ लोगों के अनुसार ये जगह डरावनी है क्योंकि यहाँ असाधारण गतिविधियाँ देखी जाती थी। तो ये थे Pune के दस सबसे प्रसिद्ध स्थान। लेकिन कुछ और स्थान जो Pune में देखने योग्य हैं वह है Sambhaji park, Darshan museum, Bund garden, Saint Mary church आदि। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके लाइक, शेयर और कमेंट हमें प्रेरित करते हैं और अच्छे वीडियो बनाने में।